तो हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं bihar_board के एसएसटी यानी कि social science का मोस्ट इम्पॉर्टेंट 40 vvi objective question के बारे में, जिसमें से आपको 25 नंबर फिक्स है पूछ देगा। तो चलिए हम लोग करते हैं इस वीडियो को शुरू। तो हमारा देखिए पहला क्वेश्चन किस प्रकार से दिया गया है। क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो ऑप्शन ए में है प्रमुख, बी में है मुखिया, सी में है पंच, डी में है सरपंच। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा बी यानी कि मुखिया। तो अब हम लोग देखेंगे दो नंबर सवाल को। तो हमारा दो नंबर सवाल इस प्रकार से दिया गया है। सवाल जो है, 16वीं लोकसभा में महिला सदस्यों का प्रतिशत कितना था? तो ऑप्शन ए में है 5.9%, बी में है 10.21%, सी में है 12.80% और डी में है 11.97%। तो इसका राइट आंसर हमारा जो होगा वह होगा डी यानी कि 11.97%। तो अब हम लोग देखेंगे दो तीन नंबर सवाल को। तीन नंबर सवाल है, भारत की दलीय पद्धति की क्या विशेषता है? तो ऑप्शन ए में है बहुदलीय पद्धति, बी में है द्विदलीय पद्धति, सी में है सांप्रदायिक दलों का अभाव और डी में है क्षेत्रीय दलों का अभाव। तो इसका राइट आंसर हमारा जो हो जाएगा वह होगा ए यानी कि बहुदलीय पद्धति हमारे भारत में ही लागू है। तो अब हम लोग देखेंगे चार नंबर सवाल को। चौथा नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से है। सवाल जो है, बिहार में पंचायती राज की संरचना है। तो इसका ऑप्शन ए में है ग्राम पंचायत, बी में है पंचायत समिति, सी में है जिला परिषद, डी में है इनमें सभी। तो पहले हम लोग देखेंगे बिहार में कौन कौन सी पंचायती राज पंचायत राज संरचना में आता है। तो ग्राम पंचायत आता है और पंचायत समिति साथ में जिला परिषद यानी कि तीनों आता है, ऑप्शन ए बी सी। तो हमारा राइट आंसर जो होगा डी यानी कि इनमें सभी होगा। तो अब हम लोग देखेंगे पाँच नंबर सवाल को। आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताने का प्रयास कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए अब पहला पांचवा क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन ए में है 1685 में, बी में है 1785, सी में है 1885, डी में है 1985। तो इसका राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा पाँच का सी यानी कि 1885 में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो अब हम लोग देखेंगे उन्नीस छठा नंबर सवाल को। छठा नंबर सवाल है, राज्यों के पुनर्गठन के उपरांत 1956 में भारत में कितने राज्य थे? तो ऑप्शन ए में है 10, बी में है 12, सी में है 14 और डी में है 16। तो इसका राइट आंसर छः का जो होगा वह होगा चौदह यानी कि सी। तो अब हम लोग देखेंगे सातवां नंबर सवाल को। सातवां नंबर सवाल है, चिपको आंदोलन का प्रारंभ किस राज्य से हुआ था? तो हम इसका ऑप्शन पहले देखेंगे तब इसका राइट आंसर देखेंगे। तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है मध्य प्रदेश, बी में है आंध्र प्रदेश, सी में है उत्तराखंड और डी में है बिहार। तो इसका राइट आंसर जो हमारा सात का होगा वह हो जाएगा सी, यानी कि चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई थी उत्तराखंड से। तो अब हम लोग देखेंगे आठवां नंबर सवाल को। तो सवाल है, भारत में निम्नलिखित में लोकतंत्र का कौन सा रूप पाया जाता है? तो ऑप्शन ए में है प्रत्यक्ष, बी में है ऑप्शन ए में है अप्रत्यक्ष, बी में है प्रत्यक्ष, सी में है संसदीय और डी में है अध्यक्षतात्मक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर हम बता देते हैं, इसका राइट आंसर होगा सी यानी कि संसदीय। तो अब हम लोग देखेंगे नौवां नंबर सवाल को। नौवां नंबर सवाल हमारे मोबाइल स्क्रीन पे है, केंद्र में जनता पार्टी की सरकार का गठन कब हुआ था? तो ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ सड़सठ में, बी में है उन्नीस सौ सतहत्तर में, डी में है उन्नीस सौ अस्सी में और सी में है उन्नीस सौ अस्सी में और डी में है उन्नीस सौ चौरासी में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा वह होगा बी, यानी कि उन्नीस सौ सतहत्तर में केंद्र केंद्र में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ था। तो अब हम लोग देखेंगे दसवां नंबर सवाल को। तो दसवां नंबर सवाल हम थोड़ा इसको छोटा कर लेते हैं तब देखेंगे। तो देखिए सवाल जो है, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था किस संस्था में की गई है? तो ऑप्शन ए में है लोकसभा में, बी में है विधानसभा में, सी में है मंत्रिमंडल में और डी में है पंचायती राज संस्थाओं में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा दस का हो जाएगा वह होगा डी, यानी कि पंचायती राज संस्थाओं में ही महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। तो अब हम लोग देखेंगे ग्यारह नंबर सवाल को, इसको थोड़ा छोटा करेंगे। तो सवाल है इस प्रकार से, भारत में लोकतांत्रिक राज्य है, भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, निम्नलिखित में किसमें यह घोषणा की गई है? तो ऑप्शन ए में है प्रस्तावना में, बी है पाठ में, सी में है कानून की कानूनी पुस्तक में और डी में है नागरिक शास्त्र नागरिक शास्त्र पुस्तक में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा ए, यानी कि प्रस्तावना में ही भारत में भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है इसकी घोषणा की गई है। तो अब हम लोग देखेंगे बारह नंबर सवाल को। तो बारह नंबर सवाल है हमारा इस प्रकार से सवाल जो है, जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होती है वह क्या कहलाता है? तो देखिए ऑप्शन ए में है विकसित देश में, बी है अविकसित देश में, सी में है अर्ध विकसित, यानी इस प्रकार से अर्ध लिखा गया है, थोड़ा देख लीजिएगा अर्ध वो लिखने में दिक्कत हो गया होगा, अर्ध इस प्रकार से, और सी डी में है इनमें कोई नहीं। तो बारह का राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा विकसित, यानी कि जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होगी वह विकसित देश कहलाएगा। तो अब हम लोग देखेंगे तेरह नंबर सवाल को। तेरह नंबर सवाल है, इनमें किसे पिछड़ा राज्य के रूप में जाना जाता है? तो इसका हम ऑप्शन देखेंगे, पिछड़ा राज्य के रूप में कौन जाना जाता है? तो ऑप्शन है पहला हमारा केरल में, बी है बिहार में, सी में है पंजाब में और डी में है दिल्ली में। तो हमारा जो पिछड़ा राज्य कहला कहलाया जाता है वह बिहार ही कहला कहलाता है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। तो अब हम लोग देखेंगे चौदह नंबर सवाल को। चौदह नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से है, राष्ट्रीय आय की उत्पादन एवं आय गणना अवधि आर्थिक दृष्टिकोण से है। तो ऑप्शन ए में देखिए क्या है, व्यवहारिक, बी में है वैज्ञानिक, सी में है सहज और डी में है इनमें सभी। तो चौदह का राइट आंसर जो हमारा होगा, पहले इसमें हम देखेंगे राष्ट्रीय आय के उत्पादन एवं गणना विधि आर्थिक में आर्थिक दृष्टिकोण से कौन कौन है। तो हमारा व्यवहारिक होगा और वैज्ञानिक भी होगा, साथ में सहज भी होगा, यानी कि ए बी सी तीनों होगा। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा डी, यानी कि इनमें सभी। तो अब हम लोग देखेंगे पंद्रह नंबर सवाल को। पंद्रह नंबर सवाल है, आधुनिक युग में प्रगति का श्रेय दिया जाता है। आधुनिक युग में प्रगति का श्रेय दिया जाता है। तो हमारा ऑप्शन ए में है वोट को, बी में है चक्र को, सी में है अग्नि को, डी में है मुद्रा को। तो पंद्रह का राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा डी, यानी कि आर्थिक आधुनिक युग में प्रगति का श्रेय जो दिया जाता है वह मुद्रा यानी कि रुपया को ही दिया जाता है अभी के समय में। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे छठा सोलह नंबर सवाल को। सोलह नंबर सवाल है, इनमें कौन सेवा पूर्ण पूर्ण पूर्णतः पूर्णतः है ना, इनमें कौन सेवा पूर्णतः सरकारी है? तो ऑप्शन ए में है वित्त सेवा, बी में है खुदरा व्यापार, सी में है रोड यातायात और डी में है सैन्य सेवा। तो इसका राइट आंसर जो सोलह का हमारा हो जाएगा वह होगा डी, यानी कि सैन्य सेवा ही पुनः यानी कि सरकारी है। तो अब हम लोग देखेंगे आ, कितना नंबर है, सत्रह नंबर सवाल को। तो सत्रह नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से दिया गया है। सवाल जो है थोड़ा बैटरी कम डाउन हो गया है, इसलिए यह आ गया था मेरे से। चलिए देखते हैं सत्रह नंबर सवाल को। इनमें कौन संस्थागत वित्त का प्रमुख साधन है? तो ऑप्शन ए में है रिश्तेदार, बी में है सेठ साहूकार, सी में है व्यवसायिक बैंक और डी में है महाजन। तो इसका राइट आंसर जो सत्रह का हमारा होगा वह होगा सी, यानी कि व्यवसायिक बैंक ही होगा इसका राइट आंसर। चलिए अब हम लोग देखेंगे अठारह नंबर सवाल को। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है इसलिए हम जल्दी जल्दी करेंगे। तो देखिए, सेवा क्षेत्र आर्थिक विकास का कौन सा क्षेत्र है? सेवा क्षेत्र आर्थिक विकास का कौन सा क्षेत्र है? तो ऑप्शन ए में है प्रथम, बी में है द्वितीय, सी में है तृतीय, डी में है चतुर्थ। तो सेवा क्षेत्र जो हमारा आता है वह आता है तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत। तो अब हम लोग करेंगे उन्नीसवां नंबर सवाल को। उन्नीसवां नंबर सवाल है, आर्थिक विकास का प्राथमिक क्षेत्र क्या है? तो ऑप्शन ए में है सेवा कृषि क्षेत्र, और हम ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन देखेंगे बी में है विनिर्माण विनिर्माण क्षेत्र, सी में है सेवा क्षेत्र, डी में है शिक्षा क्षेत्र। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह होना चाहिए ए, क्योंकि कृषि क्षेत्र के अंतर्गत ही आर्थिक विकास का प्राथमिक, कृषि को ही आर्थिक प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, प्राथमिक क्षेत्र कृषि को ही कहा जाता है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे बीस नंबर सवाल को। तो बीस नंबर सवाल हमारा है इस प्रकार से। तो सवाल देखिए, वैश्वीकरण से भारत के विदेश व्यापार में क्या परिवर्तन हुआ? तो ऑप्शन ए में है विदेशी व्यापार बढ़ा है, बी में है विदेशी व्यापार घटा है, सी में है विदेशी व्यापार स्थिर है और डी में है इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो हमारा बीस का होगा वह होगा ए, यानी कि विदेशी व्यापार बढ़ा है। तो चलिए अब हम लोग करेंगे इक्कीस नंबर सवाल को। इक्कीस नंबर सवाल है हमारा, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? तो ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ छियासी में, बी में है उन्नीस सौ अस्सी में, डी में है उन्नीस सौ सतासी में और सी में है उन्नीस सौ सतासी में और डी में है उन्नीस सौ अट्ठासी में। तो इसका राइट आंसर जो इक्कीस का हमारा होगा वह होगा ए, यानी कि उन्नीस सौ छियासी में भारत में उपभोक्ता अधिनियम की घोषणा की गई थी। तो अब हम लोग देखेंगे बाईस नंबर सवाल को। तो बाईस नंबर सवाल थोड़ा छोटा करेंगे, उसके बाद <clears throat> इसको हम देखेंगे। <coughs> गला बज गया है थोड़ा। <coughs> तो इसको देखिए, यदि वस्तु सेवा का मूल्य बीस लाख रुपये से कम हो तो उपभोक्ता शिकायत कहाँ करेगा? तो ऑप्शन ए में है जिला फोरम, बी में है राज्य आयोग, सी में है राष्ट्रीय आयोग, डी में है इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो हमारा बाईस का होगा वह होगा ए, यानी कि बी ए होगा जिला फोरम में ही। यदि वस्तु से वस्तु सेवा का मूल्य बीस लाख से कम हो तो आप जिला फोरम में शिकायत कर सकते हैं। तो अब हम लोग करेंगे तेईस नंबर सवाल को। तेईस नंबर सवाल हमारा है इस प्रकार से, क्या दिया गया है सवाल, दियारा भूमि किस फसल के लिए प्रसिद्ध है? दियारा भूमि किस फसल के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए में मक्का, बी में टमाटर, सी में कपास, डी में नारियल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप सभी जल्दी जल्दी कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आप सभी का एक कमेंट मेरे लिए बहुत, मुझे बहुत हौसला देता है वीडियो बनाने के लिए। तो आप सभी कमेंट कीजिए। तो तेईस का हम राइट आंसर देखेंगे, तेईस का जो आंसर है वह होगा ए, यानी कि मक्का। तो अब हम लोग देखेंगे चौबीस नंबर सवाल को। जो आप सभी कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आपके एक कमेंट और एक लाइक से मुझे मनोबल मिलता है। तो देखिए चौबीस नंबर सवाल है, अरुणाचल प्रदेश किस संस्था किस संसाधन में धनी है? अरुणाचल प्रदेश किस संसाधन में धनी है? ऑप्शन ए में खनिज, बी में जल, सी में जनसंख्या, डी में मवेशी। तो इसका राइट आंसर जो चौबीस का हमारा होगा वह होगा बी, यानी कि जल। अरुणाचल प्रदेश जो है वह जल के जल से ही धनी है। तो अब हम लोग देखेंगे क्या नंबर सवाल होगा, चौबीस नंबर। तो हम लोग चौबीस नंबर को सवाल को देखेंगे। चौबीस नंबर सवाल है, वन विकास में भारत विश्व में किस स्थान पर है? वन विभाग में भारत किस स्थान पर है? ऑप्शन ए में पहला, बी में है दूसरा, और ऑप्शन हम देखेंगे तो ऑप्शन सी देखते हैं, ऑप्शन सी में है तीसरा, ऑप्शन डी में है सातवां। तो इसका राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा वह होगा बी, यानी कि दूसरा स्थान पर ही भारत वन विकास के सम, वन वन विकास के स्थान पर है। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं जो क्या है, छब्बीस नंबर सवाल है ना, चौबीस नंबर सवाल को देखें। देखिए इनमें कौन लौह अयस्क लाल अयस्क कहलाता है? क्वेश्चन बहुत बिबिया है। इनमें कौन लौह अयस्क लाल अयस्क कहलाता है? तो ऑप्शन ए में देखिए दिया है लिमोनाइट, बी में है मैग्नेनाइट, सी में है क्लियोप्राइट, ऑप्शन डी में है हेमाटाइट। तो इसका राइट आंसर जो हमारा 26 का हो जाएगा वह होगा डी, यानी कि हेमाटाइट। तो अब हम लोग देखेंगे सत्ताईस नंबर सवाल को। सत्ताईस नंबर सवाल को थोड़ा छोटा करेंगे और तब देखते हैं इसका राइट आंसर। देखिए है राणा प्रताप सागर परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में अवस्थित है? तो ऑप्शन ए में है बिहार में, बी में है महाराष्ट्र में, सी में है राजस्थान में, डी में है मध्य प्रदेश में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा सत्ताईस का हो जाएगा वह होगा सी, यानी कि राजस्थान में ही महारा राणा प्रताप सागर परमाणु ऊर्जा केंद्र अवस्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा सी। तो अब हम लोग देखेंगे सत्ता अट्ठाईस नंबर सवाल को। अट्ठाईस नंबर सवाल होगा इनमें से कौन एक व्यवसायिक कृषि है? तो ऑप्शन ए में है जीवन निर्वाह कृषि, बी में है स्थानांतरित कृषि, सी में है रोपण कृषि, डी में है इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो अट्ठाईस का हमारा होगा वह होगा सी, यानी कि रोपण कृषि एक व्यापारिक कृषि है। तो अब हम लोग देखेंगे कितना नंबर है, उनतीस नंबर सवाल को। तो उनतीस नंबर सवाल को हम देखते हैं। उनतीस नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से दिया गया सवाल है, इनमें किस राज्य में भारत की प्रथम आधुनिक सूती कपड़े की मिल स्थापित की गई थी? तो ऑप्शन ए में है बिहार में, बी में महाराष्ट्र में, सी में केरल में और डी में है असम में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह हो जाएगा बी, यानी कि महाराष्ट्र में ही प्रथम प्रथम सूती कपड़े का मिल जो है स्थापित किया गया था। तो अब हम लोग देखेंगे तीस नंबर सवाल को। तीस नंबर सवाल है हमारा राष्ट्रीय जलमार्ग जनसंख्या जनसंख्या नहीं संख्या संख्या फिर से सुनिए क्वेश्चन, तड़फड़ा जाते हैं हम भी। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या टू टू किस नदी पर विकसित है? तो ऑप्शन ए में है गंगा, बी में है ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र और सी में है कृष्णा, डी में है पे, पेरियार। तो इसका राइट आंसर जो हमारा तीस का होगा वह होगा बी, यानी कि ब्रह्मपुत्र। तो अब हम लोग देखेंगे इकतीस नंबर सवाल को। इकतीस नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से है, इनमें कौन जूट उत्पादक क्षेत्र नहीं है? तो ऑप्शन ए में पूर्णिया में, बी में है भोजपुर में, सी में है दरभंगा में, और हम इसका ऑप्शन देखेंगे उसके बाद राइट आंसर बताएंगे। और सी डी में दिया है कटिहार, कटिहार में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा इकतीस का होगा वह होना चाहिए बी, यानी कि भोजपुर। भोजपुर में ही जूट उत्पादक केंद्र जो है वह हमारा क्षेत्र, क्या कह रहा है, इनमें कौन जूट उत्पादक क्षेत्र नहीं है, मतलब भोजपुर में जूट उत्पादक क्षेत्र केंद्र नहीं है, समझे। तो बी में हो है, ए में है, बी में भी है और सी डी में भी होगा, यानी राइट आंसर हमारा भोजपुर, यानी इसमें नहीं है जूट उत्पादक केंद्र। तो अब हम लोग करेंगे तेईस नंबर, तेईस होगा ना, बत्तीस होगा, बत्तीस नंबर सवाल को। बत्तीस नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से है, क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा है, देखिए क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में कौन बिहार का मध्यकालीन सागर नहीं है, नगर नगर नहीं है। निम्नलिखित में कौन बिहार का मध्यकालीन नगर नहीं है? तो ऑप्शन ए में सासाराम, बी में छपरा, सी में वैशाली, डी में दरभंगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए, क्योंकि आपके हर कमेंट मुझे एक नई जोश देता है और आप सभी के लिए नए नए वीडियो बनाने का मौका भी मतलब देता है और मुझे आप सभी के लिए वीडियो बनाना भी पड़ता है, क्योंकि आप सभी का एग्जाम बहुत नज़दीक है। तो आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए बत्तीस का राइट आंसर क्या होगा। तो बत्तीस का राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा बी। बी होना ना चाहिए, नहीं नहीं बी नहीं होगा। आप सभी कमेंट कर दीजिए, हम तभी देखेंगे। तो आप सभी कमेंट कीजिए, इसका राइट आंसर होना चाहिए वैशाली। वैशाली में ही निम्न क्या पूछ रहा था, बिहार का मध्यकालीन नगर कौन है? तो आपको याद रखना है वैशाली। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे क्या नंबर है, तेईस नंबर, तैंतीस है ना, तैंतीस नंबर सवाल को। तो तैंतीस नंबर सवाल इस प्रकार से है, राजगीर में बौद्ध, बौद्ध इस प्रकार से लिखा गया था, तो थोड़ा कुछ अलग हो गया, इस प्रकार से लिखा था, आप सभी देख लीजिएगा। बौद्ध, बिहार में बौद्ध शांति स्तूप किस पर्वत यानी पहाड़ी पर अवस्थित है? तो ऑप्शन ए में मंदार, बी में है गिद्धकूट और सी में कैमूर, डी में है बटेश्वर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा बी, यानी कि गिद्धकूट, गिद्धकूट होगा। तो ऑप्शन आप सभी को ध्यान रखना है, गिद्धकूट होना चाहिए। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे चौंतीस नंबर सवाल को। तो चौंतीस नंबर सवाल है, बिहार और झारखंड किस पिन कोड संख्या में शामिल है? पिन कोड संख्या जैसे आप सभी का हमारे बिहार का पिन कोड है, पिन कोड मतलब मेरे यहाँ का है पचासी ग्यारह तैंतीस है। तो इसी प्रकार से पिन कोड संख्या पूछ रहा है कौन सा अंक जो है बिहार और झारखंड के पिन कोड से मिलता है। तो ऑप्शन ए में है पाँच, बी में है दो, सी में है चार और डी में है आठ। तो इसका राइट आंसर जो चौंतीस का हमारा होगा वह होगा डी, यानी कि आठ। तो अब हम लोग देखेंगे पैंतीस नंबर सवाल को। पैंतीस नंबर प्रश्न है, पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए में है बाईस अप्रैल, बी में है तेईस जून, सी में है पंद्रह अगस्त और डी में है पाँच अक्टूबर। तो तेईस पैंतीस का हमारा राइट आंसर जो होगा वह होगा ए, यानी कि बाईस अप्रैल को ही पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। तो अब हम लोग देखेंगे छत्तीस नंबर सवाल को। छत्तीस नंबर सवाल है, मेटरनिख चांसलर था, मेटरनिख चांसलर था, यह क्वेश्चन बहुत वीवीआई है, इसको ध्यान रखिएगा। तो अब हम लोग इसका ऑप्शन देखते हैं, रूस का, बी में है इंग्लैंड का, सी में है ऑस्ट्रेलिया का और डी में है प्रसा का। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप सभी जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा वह होगा सी, यानी कि ऑस्ट्रेलिया का ही मेटरनिख चांसलर था। तो अब हम लोग देखेंगे सैंतीस नंबर सवाल को। सैंतीस नंबर सवाल है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से प्रारंभ हुआ? तो ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ सत्रह चंपारण से, बी में है उन्नीस सौ उन्नीस अमृतसर से और सी में है उन्नीस सौ तीस दांडी यात्रा से और डी में है 1942 मुंबई से। तो इसका राइट आंसर जो सैंतीस का हमारा हो जाएगा वह होगा सी, यानी कि 1930 दांडी यात्रा से। तो अब हम लोग देखेंगे अड़तीस नंबर सवाल को। तो अड़तीस नंबर सवाल हमारा दिया गया इस प्रकार से सवाल है, कार्ल मार्क्स का जन्म किस देश में हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म किस देश में हुआ था? तो ऑप्शन ए में फ्रांस में, बी में इंग्लैंड, सी में है रूस में और डी में है जर्मनी में। तो आप सभी को ध्यान रखना है कार्ल मार्क्स का जन्म जो हुआ था वह हुआ था जर्मनी, यानी कि राइट आंसर डी होगा। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं उनतीस नंबर उनचालीस नंबर सवाल को। उनचालीस नंबर सवाल है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? यह क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में भी आप सभी को बताया है, तो आप सभी जरूर इसका आंसर दीजिएगा। तो ऑप्शन ए में उन्नीस सौ सोलह में, बी है उन्नीस सौ अठारह में, सी में है उन्नीस सौ बाईस में और डी में है उन्नीस सौ तीस में। तो इसका राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा वह होगा ए, यानी कि उन्नीस सौ सोलह में ही लखनऊ समझौता हुआ था। तो अब हम लोग देखेंगे आज का लास्ट सवाल चालीस नंबर। तो चालीस नंबर सवाल है, महात्मा गांधी को चंपारण आने का निमंत्रण किसने दिया था? तो ऑप्शन ए में है गोरख प्रसाद ने, बी में है वज्र किशोर प्रसाद ने, सी में है राजकुमार शुक्ल ने और डी में है राजेंद्र प्रसाद ने। तो इसका इस क्वेश्चन को मैंने पिछले वीडियो में भी आप सभी को पढ़ाया है, तो इसका राइट आंसर आप सभी जरूर बताइए कमेंट में। तो इसका राइट आंसर हमारा जो होगा वह होगा गोरख प्रसाद ने ही महात्मा गांधी को चंपारण आने का निमंत्रण दिया था। तो I hope आप सभी को यह क्वेश्चन समझ में आया होगा। मैं बता दूं आप सभी को 40 में से यदि आप सभी इस क्वेश्चन को सही से याद कर लोगे तो आपको 40 में से 25 नंबर फिक्स है पूछ देगा, क्योंकि एसएसटी जो है इसमें 40-40 नंबर का ही होता है ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। तो आप सभी 25 नंबर भी ला दोगे तो बहुत ज़्यादा होगा। और आप सभी पिछला वीडियो भी जाकर देख लीजिए, उससे भी आपको कुछ नंबर आ जाएगा। तो I hope आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। साथ में चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करो। मिलेंगे अगले अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप तमाम दोस्तों को बाय बाय।